हाई एवरिवन आज हम बनाने जा रहे हैं अपोलो फिश अपोलो फिश बनानी के लिए सबसे पहले हमें चाहिए तेल, जिंजर गालिक पेस्ट, रेट चिली पाउडर, टरमरिक पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, लेमन जूस, करी लीव्स, लंबी कटी हुई हरी मिर्च, बारिक कटा हुआ जिंजर, बारिक कटा हुआ गालिक, कॉर्ण फ्लार, मैदा, दही, एक अंडा फेटा हुआ, रेट चिली सॉस, सोया सॉस और बोनलेस फिश ये जो फिश हमने ली है वो है बासा फिश इसके बदले आप मरेल ले सकते हैं तो आईए अब हम मैरिनेट करते ह अपनी अपोलो फिश सबसे पहले हम ले रहे हैं जिंजर गालिक पेस्ट अब इसमें हम दालेंगे रेट चिली पाउडर, थोड़ी सी टर्मरिक पाउडर, नमक, स्वाद अनुसार एक प्रॉपरली मिक्स किया हुआ अंडा और लेमन जूस अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब आगे इसमें हमें दालना है कॉर्ण फ्लार और मैला अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इस मसाले में हम दालेंगे अपनी बॉनलेस फिश अब अच्छे से इसे हमें कोट करना है और हम इस मैरिनेट को एक घंटे के लिए रख देंगे अब इसे हम रेफ्रिजरेट करेंगे एक घंटे के लिए अब हमारी फिश एक घंटे के बाद मैरिनेट हो गई है अच्छे से अब हम इसे फ्राइ करेंगे यह मेरा तेल गरम हो गया है और मैं इसमें अब अपनी फिश को फ्राइ करने के लिए डाल रही हूं अब हमारी फिश अच्छे से फ्राइ हो गई है और अब मैं इसे अलग से टेट में निकाल रही हूं आगे हम इस फिश को सौसेस का और जिंजर गालिक जो हमने फाइनली चौप करके रखे हुए है उसका हम इसे तड़का देंगे अब हम अपनी फिश को सौटे करेंगे यह मेंने कड़ाई में थोड़ा सा तेल ले लिया है हमने अब हम सबसे पहले इसमें डालेंगे बारिक कटा हुआ गारलिक और जिंजर इसे अच्छे से फ्राइ कर ले इसे थोड़ी दे अच्छे से फ्राइ होने दे अब हम इसमें आगे डाल रहे हैं लंबी कटी हुई हरी मिर्च इसे भी अच्छे से सौटे कर ले और साथ ही में हम डालेंगे थोड़े से करी लीस इसे अच्छे से पकने दे अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी से रेड चिली पाउडर थोड़ा सा रेड चिली सौस थोड़ा सा तोया सौस और थोड़ा सा दही इसे अब अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब इसमें हम डालेंगे अपनी फ्राइ की हुई फिश अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए यह हमारी फिश प्रॉपर्ली मिक्स हो गई है अब इसे दो मिनिट के लिए धीमी आज पर पकने के लिए रख दीजिए यह हमारी अपोलु फिश तयार है जरूर्ट आप हमारी चानल को लाइ गजिए शेख गजिए पर सब्स्क्राइख गीर पर इसेख गजिए पोलु पिक प्रॉट